थोड़ा सा सोचिए कि आप अपने घर से कहीं बहुत दूर गाड़ी से जा रहे हो। जहां जाना है वहां का जो मार्ग है बहुत सुनसान है। वहां पर आपकी गाड़ी के अलावा और कोई गाड़ी नहीं है। गाड़ी तो छोड़िए, कोई मनुष्य भी नहीं है। पहुंचते पहुंचते रात हो रही हो, परंतु फिर भी जहां पहुंचना है वो अब भी 10 किलोमीटर दूर हो। ऐसे में रास्ते में ही आपकी गाड़ी खराब हो जाए। आप उतर करके देखें कि गाड़ी में क्या हुआ है तो आपको कुछ भी ऐसा दिखाई नहीं दे कि गाड़ी क्यों खराब हुई है। घुप अंधेरा घनघोर होता जा रहा हो। आप गाड़ी के अंदर बैठ जाएं ये सोच करके कि गाड़ी के अंदर ही आप सुरक्षित होंगे, क्योंकि रास्ता एकदम सुनसान है। तभी कहीं से अचानक से कोई लड़का, कोई 10-12 साल का लड़का हाथ में लालटेन पकड़ करके आपके गाड़ी के सामने खड़ा हो, आपको देख रहा हो और फिर आपके पास आकर के बोले, आपको जहां जाना है वहां पर मैं आपको लेकर के चले जाऊंगा, इस अंधेरे से मत घबराइए। तो आप क्या करेंगे? उस लड़के पर क्या विश्वास करेंगे या फिर आपको उस लड़के पर संदेह होगा? कुछ ऐसा ही हुआ था 1965 में, मार्च 1965 में, जब gyanganj के परमहंस, gyanganj के सिद्ध श्री विशुद्धानंद जी महाराज के अनुयायी अपने शहर से बोंडुल में, जो विशुद्धानंद जी महाराज का जन्म स्थान है, वहां पर इनके जन्मोत्सव को मनाने के लिए जा रहे थे। दो भाई थे, इनके मन में इच्छा थी कि हम विशुद्धानंद जी महाराज के जन्मोत्सव पर पहुंच करके वहां पर हम देखें कि क्या-क्या उत्सव होता है, क्या-क्या करा जाता है, और वहां पर जो महाराज जी ने एक बाणलिंग की स्थापना करी थी उसके भी हम दर्शन कर सकें। मन में बहुत इच्छा थी, चल पड़े। रास्ते में बस खराब हो गई। 10 किलोमीटर दूर था अभी भी वो स्थान जहां पर इन्हें पहुंचना था। बस के ड्राइवर और कंडक्टर ने बड़ी कोशिश करी बस को ठीक करने की, परंतु ठीक हो नहीं पाई।
अन्य सभी जो पैसेंजर्स थे वो उतर उतर करके अपने अपने स्थानों पर अपने अपने तरीके से चले गए। ये दोनों भाई इंतज़ार करते रहे कि या तो बस ठीक हो जाए या फिर कोई प्राइवेट कोई गाड़ी मिल जाए। हुआ नहीं। बस ड्राइवर और कंडक्टर भी चले गए आगे, ये कहकर के कि अब सुबह ही गाड़ी को ठीक करेंगे। इतने में गांव का एक कोई व्यक्ति आया, पास का कोई गांव का कोई गांव था। उसने कहा कि आप दोनों गांव चलिए, रात भर वहीं रुकिए, सुरक्षित रहेंगे, ये थोड़ा सुनसान सा एक स्थान है, सुबह होते ही आप निकल जाइएगा। परंतु दोनों भाइयों को तो जो बुंडुलेश्वर शिव मंदिर में जो बाणलिंग की स्थापना करी हुई है उसकी प्रातः काल की चार बजे की आरती देखनी थी। तो उन्होंने तय किया कि वो गांव नहीं जाएंगे, वो जैसे तैसे करके वहां पर पहुंचने की ही कोशिश करेंगे। अब ये दोनों भाई चल पड़ते हैं अकेले ही। थोड़ा दूर जाते हैं तब इन्हें लगता है कि ये सही डिसीजन नहीं होगा, रास्ते में कुछ भी हो सकता है, इनके पास में रुपए भी थे कैश। ये वापस आ गए और उन्होंने सोचा कि बस में ही ये वेट करेंगे। बस में ही ये सोच रहे थे कि किस प्रकार आगे चलें, प्रार्थना कर रहे थे भगवान से कि कुछ हो जिसके वजह से, जिसमें बैठ करके, जिसके सहारे ये वहाँ तक पहुँच सकें। फिर मन में एक भाव ये भी आया कि क्या पता बाबा विशुद्धानंद जी महाराज अभी नहीं चाहते हैं कि ये लोग उनके स्थापित बाणलिंग के दर्शन कर सकें। इस तरह के बहुत से मन में विचार आ रहे थे। तभी बस के आगे एक करीब बारह वर्षीय बालक आकर के खड़ा हो गया। इस बालक के हाथ में लालटेन थी, शरीर के ऊपरी भाग में कुछ नहीं पहना था, बस एक यज्ञोपवीत था। इस लड़के ने नीचे से ही पूछा, कहां जा रहे थे, बस के अंदर क्यों बैठे हैं? इन्हें पहले तो थोड़ा सा अजीब सा लगा, फिर उन्होंने बताया कि बस खराब हो गई है, हमें जाना था बुंडुल, पर अब सोच रहे हैं कि यहीं पर ही रुके। लड़के ने कहा, मुझे भी वहीं जाना है, मैं वहीं रहता हूं, मुझे एक छोटा रास्ता पता है, थोड़ा समय लग सकता है, थोड़ा जंगल के पगडंडी से होता हुआ है, पर आप मेरे साथ चलिए, मेरे साथ लालटेन है मेरे पास। अब इन दोनों भाइयों के मन में न जाने क्या विचार आया, इन्होंने तय कर लिया, ठीक है तुम आगे चलते रहो, हम तुम्हारे पीछे पीछे चलते रहेंगे। तो किसी पगडंडी के से होते हुए ये तीनों अब चल दिए, जंगल के रास्ते से होते हुए। फिर भी जंगल के से ही जा रहे थे, परंतु फिर भी जो डिस्टेंस था वो बहुत ज़्यादा था।
ये जा रहे थे, ये दोनों भाई पीछे थे, लड़का लालटेन पकड़ करके आगे चल रहा था और अंधेरा इतना था कि ये नीचे देखते हुए जा रहे थे क्योंकि सामने ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। लालटेन दिख रही थी तो लालटेन से जो हल्की हल्की सी जो पीले रंग की रोशनी आ रही थी उसी से ये देखते हुए जा रहे थे कि कहीं गिर ना जाएं। तो ज़्यादातर इनकी जो निगाहें थीं वो नीचे थीं। तभी इनमें से एक ने आगे देखा, इस बात को सोचते हुए कि कहाँ जा रहे हैं। आगे देखा, आगे देखा तो लड़का था ही नहीं, लड़का अदृश्य, और जो लालटेन थी बस वही चल रही थी। अकेली लालटेन हवा में चल रही थी, इन दोनों को रास्ता दिखा रही थी। इन दोनों भाइयों के तो तोते उड़ गए, ये घबरा गए, पूरी तरह से थरथराने लगे, पसीने छूट गए। इन्हें लगा कि वो लड़का कोई और नहीं, कोई न कोई प्रेत अवश्य है और वो अब हमारे पीछे पड़ गया है, अब वो हमारा जीवन समाप्त ही कर देगा। ये दोनों एक दूसरे को पकड़कर खड़े हो गए, आंखें बंद कर ली। तभी इन्हें लड़के की आवाज आई। लड़के ने कहा, भैया आगे चलो, रुक क्यों गए? इन्होंने आंखें खोली तो देखा अब लालटेन पकड़ करके वो लड़का फिर से खड़ा हो गया। इनका तो और अधिक डर के कारण हालत और अधिक खराब हो गई। इन्हें नहीं समझ में आया कि अब क्या करें। पहले जब वो नहीं दिख रहा था तब जितना डर लग रहा था, उससे अधिक डर अब लग रहा था कि ये लड़का अदृश्य होने के बाद पुनः आ गया, यानी अब तो ये जो प्रेत है ये इनके जीवन की लीला को समाप्त कर ही देगा। परंतु इस लड़के ने कहा, अरे भैया घबराए नहीं, मैं प्रेत नहीं हूं, मैं कोई भूत नहीं हूं, छू करके देख सकते हैं। इनमें से एक भाई ने उस लड़के को डरते हुए छुआ, मनुष्य ही था। लड़के ने कहा कि आप घबराइए नहीं, बस साथ साथ में चलिए। इन्होंने कहा, नहीं मैं तुम्हारे पीछे नहीं चलूंगा, अब तुम हमारे साथ में चलो। लड़के ने कहा ठीक है। तो इन दोनों भाइयों के बीच में लड़का लालटेन पकड़ करके चलने लगा। थोड़ी ही देर में, बस ये सब घटना हुई और थोड़ी ही देर में लड़के ने बोला, ये देखिए ये आपका आ गया, ये इस तरफ है आपकी ठाकुरबाड़ी जहाँ पर आपको जाना है, जहाँ पर वो आश्रम है।
और अब आप यहाँ पर जा सकते हैं। देखिए, आप तो यूं ही आप घबरा गए थे। तब जाकर दोनों भाइयों के जान में जान आई। इन्होंने लड़के से पूछा कि तुम कहाँ रहते हो? लड़के ने बोला, बस मैं आगे ही कुछ दूर पर मेरा घर है, मेरे सभी परिवारजन भी चिंतित होंगे और मेरा घर बहुत बड़ा है। आ, हम एक मिले जुले परिवार में रहते हैं जिसमें मेरे ताऊ जी भी हैं, चाचा भी हैं, और भी कई सारे मेरे कज़न भाई हैं। तो इन दोनों भाइयों को लगा कि हम अब इस लड़के को इसके घर तक छोड़ करके आते हैं। ये लोग गए वहाँ तक, देखा एक बड़ा सा घर था, घर में लाइट वाइट जल रही थी। तो इन दोनों भाइयों ने लड़के को फिर बोला कि चलो तुमसे कल मिलते हैं। ऐसा कर कर ये दोनों फिर से ठाकुरबाड़ी आ गए। अब ठाकुरबाड़ी में जब आए तब यहाँ पर भी कुछ अलग ही हुआ। जब आए तब तब कुछ साढ़े ग्यारह के आसपास हो चुका था। तो वहाँ पर जो ठाकुरबाड़ी में जो आ, सब कुछ सम, संभालते थे, सरोज दादा उनका नाम था, उन्होंने इन दोनों को बाहर देखा, इन दोनों को ले आए अंदर, पूछा कि कहाँ से आ रहे हो, क्या है। तो मालूम चला कि एक कॉमन लिंक है। तब इन्होंने बोला ठीक है, तुम दोनों आश्रम में आ, सो जाओ, अभी सुबह चार बजे उठ करके आरती में आ जाना। सुबह चार बज गए, दोनों उठ गए थे, नहा धो करके तैयार हो गए। देखा कि सरोज दादा जो हैं वो जो शिव मंदिर है जहाँ पर बाणलिंग स्थापित हैं, उसमें जा रहे हैं। दोनों भाई भी उनके पीछे चल दिए। अब वहाँ पर पहुँच करके इन्होंने देखा कि सामने गौरी पट है, गौरी पट के ऊपर बाणलिंग स्थापित है। इनको बहुत आनंद की अनुभूति हुई कि आखिरकार बाबा विशुद्धानंद जी महाराज ने अपनी कृपा हम पर रखते हुए हमें यहाँ पर पहुँचा दिया। इनको पता था कि बाणलिंग जो है वो अपना रंग बदलता है, तो मन में कौतूहल हुआ और बस देखने के लिए इन्होंने उस बाणलिंग को छुआ। इनमें से एक भाई ने बाणलिंग को छुआ। छूते ही वो बाणलिंग तो टूट करके इनके हाथ में आ गया। गौरी पट से इतना ठोस बाणलिंग टूट करके इनके हाथ में आ गया, ये घबरा गए। इतने में वहां के जो पुजारी थे उन्होंने ये देख लिया। वो चिल्लाते हुए आए, क्रोधित होकर के आए कि ये क्या कर दिया तुमने, ये तो असंभव सी बात थी, तुमने ये तोड़ कैसे दिया, अब तो अनर्थ हो जाएगा। ऐसा कहते हुए डांटने लग गए। इनकी चिकम चिल्ली सुन करके जो वहां के जो आयोजक थे सरोज दादा, वो भी भागते हुए आए। इतने में इनमें से जिस भाई के हाथ में वो बाणलिंग था, उन्हें घबराते हुए वो बाणलिंग गौरी पट पर पुनः रख दिया।
सरोज दादा आए, पुजारी जी ने बताया कि क्या क्या हुआ। ये तो चिल्लाने लग गए इन पे, ये क्या किया तुमने, दिखाओ मुझे क्या हुआ है। घबराते घबराते इन्होंने बताया कि ये मेरे बस कुछ हो गया था, ऐसा मेरे हाथ में आ गया, मैंने तो कुछ किया नहीं। जब सरोज दादा ने देखा उस बाणलिंग को, वो बाणलिंग गौरी पट पर ज्यों का त्यों ही था, कहीं से टूटा नहीं था। ये जो कुछ भी हुआ था ये केवल इन चारों पांचों लोगों ने नहीं देखा था, अर्थात केवल पुजारी जी ने, सरोज दादा ने, इन दोनों भाइयों ने। तब तक चूंकि चार बज चुके थे, बाहर भी बहुत से लोग एकत्रित थे। उन सब ने देखा कि ये कुछ अलग सा ही चमत्कार हो गया। तब सरोज दादा जो थे, उन्हें कुछ बात अटपट सी लगी। वो इन दोनों को बाहर लेकर के गए, अपने कमरे में लेकर के गए और वहां पर जाकर के इनसे पूछा कि बताओ हुआ क्या क्या था तुम्हारे साथ। तब इन्होंने बताया जो कुछ भी हुआ था। वो सब सुन करके सरोज दादा इनके साथ उस लड़के के, वो जो लड़का था दस बारह वर्ष का, उसके बताए हुए या फिर उसके घर की तरफ लेकर गए जो इन दोनों भाइयों ने रात को देखा था अंधेरे में। जब ये तीनों वहां पहुंचे तब इन्होंने पाया कि वहां तो कोई घर था ही नहीं, वहां तो अब केवल एक मंदिर था और मंदिर के आसपास घनी झाड़ियां थी। परंतु तब सरोज दादा ने इन्हें बताया कि ये जो मंदिर तुम देख रहे हो ना, ये मंदिर यहाँ क्यों बना है? क्योंकि ये मंदिर उसी स्थान पर है जिस स्थान पर gyanganj के परमहंस श्री विशुद्धानंद जी महाराज ने जन्म लिया था। जब ये बात इन दोनों भाइयों ने सुनी तभी गदगद हो गए। इन्होंने अनेकों धन्यवाद दिए बाबा विशुद्धानंद जी महाराज को, क्योंकि इन्हें इस बात का पूर्ण विश्वास था कि वो जो लड़का रात को आया था दस बारह वर्ष का, जो इन्हें उस दस किलोमीटर की यात्रा को केवल दस पंद्रह मिनट में ही पार करा करके इनके ठाकुरबाड़ी तक पहुंचा गया, और उसी ने इनको, इन दोनों भाइयों को अपने बाल्यकाल के समय जिस प्रकार के घर में रहते थे, जो उस वक्त की अवस्था थी, उसके भी दर्शन कराए। और इसी कारण ये दोनों भाई गदगद होकर के बाबा को केवल बारंबार धन्यवाद देते रहे।
दोस्तों, ये घटना सत्य है क्योंकि ये इन्होंने ही, एक और व्यक्ति हैं नंदलाल गुप्ता जी, जिन्होंने विशुद्धानंद जी महाराज पर एक किताब लिखी है, उन्हीं के अलग-अलग व्यक्तियों से संकलित तथ्यों को जोड़ करके, जिसमें गोपीनाथ कविराज जी के भी कई सारे प्रसंग आते हैं जो गोपीनाथ जी नहीं इन्हें बताए थे। अब छोटी सी बात यहाँ पर यह आती है कि इस पूरे प्रसंग में ये बड़ा ही रोचक सा प्रसंग है, चमत्कारी सा प्रसंग है, परंतु एक बात की यहाँ पर पुष्टि हो जाती है कि गुरु की कृपा हम पर सदैव रहती है। हम बस केवल उन पर विश्वास पूर्ण रूप से रखे रहें और अपना कार्य करते रहें। ऐसा एक पल नहीं होगा जब गुरु आपका हाथ कभी छोड़ेंगे। आशा करता हूं कि आपको ये प्रसंग आश्चर्यजनक, चमत्कारी के साथ साथ सुंदर भी लगा होगा। यदि ऐसा है तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक अवश्य करिए, हमें सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट पिन है वहाँ से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से जितना अधिक हो सके श्री सहयोग भी प्रदान करें, बहुत अधिक प्रोत्साहन मिलता है। इसके साथ मैं सिद्धार्थ अब आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूँ। धन्यवाद।